हेलो फ्रेंड्स, आप सबके फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक ऐसे स्कैनर के बारे में बताने वाले हैं जिसमें आप अपने फाइल को स्कैन तो करेंगे, स्कैन करने के साथ साथ उसमें एडिटिंग भी कर सकते हैं। सारा एडिटिंग का टूल आपको वहाँ पे मिल जाएगा। एडिटिंग करने के बाद सेव करने के लिए आपको इमेज के फॉर्मेट में सेव करना है तो इमेज में सेव कर सकते हैं, पीडीएफ में सेव करना है तो पीडीएफ में भी सेव कर सकते हैं। और पीडीएफ में सेव करने के बाद अगर उस पीडीएफ में पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो वहीं पे पासवर्ड भी लगा सकते हैं। तो इतना सारा फीचर आपको एक ही एप्लीकेशन के अंदर में मिल जाता है। तो आज के इस वीडियो में उसी एप्लीकेशन का सारा ट्यूटोरियल आपको आज के इस वीडियो में मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाके स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए प्लीज़ पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट ज़रूर करेंगे, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर को ओपन करना है और सर्च बार पे टाइप करना है A D O B E Adobe scan. Type करके सर्च करेंगे तो ये एप्लीकेशन आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, फिर ओपन वाले बटन पे क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इसमें लॉगिन करने के लिए तीन ऑप्शन दिया जा रहा है। सबसे पहला ईमेल आईडी, दूसरा फेसबुक और तीसरा है आईफोन वालों के लिए। तो चलिए हम ईमेल आईडी से साइन इन करते हैं। तो दोस्तों, हम adobe scan के डैशबोर्ड में आ चुके हैं। अब यहाँ पे किसी भी फाइल को या फिर किसी भी डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करने के लिए नीचे में कैमरा का आइकन दिखेगा, इस पे क्लिक करेंगे तो कैमरा चालू हो जाएगा। तो यहाँ पे स्कैन करने का अलग-अलग फॉर्मेट दिया गया है। सबसे पहला है व्हाइट बोर्ड। व्हाइट बोर्ड पे कुछ लिखे हुए हैं उसको स्कैन करना है तो व्हाइट बोर्ड पे क्लिक करके स्कैन करेंगे तो ज़्यादा बेहतर आएगा। दूसरा है फॉर्म, कोई फॉर्म है उसको स्कैन करने के लिए फॉर्म पे क्लिक करके करेंगे। कोई डॉक्यूमेंट्स है तो डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करके करेंगे। और कोई आईडी कार्ड है तो यहाँ से आईडी कार्ड पे ले जाके करेंगे। और कोई बिजनेस वाला कार्ड है तो बिजनेस कार्ड पे क्लिक करके करेंगे। तो किताब को स्कैन करने के लिए डॉक्यूमेंट्स पे आएंगे, अब इसको स्कैन करेंगे। तो चलिए ऊपर से ही पहले स्कैन कर लेते हैं। तो पूरे अच्छे तरीके से कैमरा में चारों कॉर्नर आना चाहिए और ये देखिए अपने आप कैप्चर कर लिया। कैप्चर करने के बाद ये साइज़ भी ऑटो सेलेक्ट कर लिया। अगर आपको कुछ गड़बड़ लग रहा है कि साइज़ थोड़ा सा सही नहीं सेलेक्ट किया है तो आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। सिंपली से आपको कीप स्कैनिंग वाले बटन पे क्लिक कर देना है तो ये स्कैन करके सेव कर लेगा। अब चलते हैं किताब के अंदर वाले पेज को स्कैन करके दिखाते हैं।
तो पहले इस पेज को स्कैन कर लेते हैं। तो यहाँ से चारों कॉर्नर कैमरा में आना चाहिए और इसके बाद कैप्चर वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक नहीं भी किए तभी स्कैन कर लिया। और ये साइज को आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा, अगर आपको गलत लगे तो। इसके बाद कीप स्कैनिंग वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दो फाइल सेलेक्ट हो गया। अब चलिए एक और फाइल को सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से। देखिए ये फाइल को यहाँ से हो गया ऑटो सेलेक्ट, कैप्चर करने का कोई ज़रूरत नहीं है, अपने आप ये कैप्चर कर लेता है। और ये अपने से बहुत बढ़िया साइज सेलेक्ट कर लिया। अगर आपको गलत लग रहा है तो आप इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। एडजस्ट करने के बाद कीप स्कैनिंग वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो ये सेव हो जाएगा। तो अभी हम तीन फ़ोटो लिए हैं, तीनों फ़ोटो यहाँ पे आ चुका है और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में आया हुआ है। इस तीनों फ़ोटो का एकदम ऑर्डर में आया हुआ है, जैसे हम फ़ोटो खींचे उसी तरीके से ऑर्डर में आया हुआ है। अगर आप इसको री ऑर्डर करना चाहते हैं अपने हिसाब से, इस वाले पेज को ऊपर ले जाना चाहते हैं तो ऊपर आ गया, इसको सबसे लास्ट में ले जाना चाहते हैं लास्ट में आ गया, अपने हिसाब से इसको री ऑर्डर कर सकते हैं। तो चलिए किताब का ये पेज है फ्रंट वाला, इसलिए पहले रखते हैं। तो अपने हिसाब से सजाने के बाद सेव करने के लिए एक सही का निशान दिया गया है, इस पर क्लिक कर देना है तो सेव हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे एडिटिंग के लिए बहुत सारा यहाँ पे टूल दिया गया है, जैसे कि क्रॉप कर सकते हैं, आपको क्रॉप करना है तो क्रॉप भी कर सकते हैं। क्रॉप करने के बाद फिर से वही सही का निशान पे क्लिक कर देना है तो ये सेव हो जाएगा। और रोटेट करना है तो रोटेट भी हो जा रहा है यहाँ से, जैसे रोटेट करना है वैसे रोटेट हो जाएगा। और यहाँ पे फिल्टर भी दिया गया है, जैसे कि इस पर क्लिक करेंगे और आपको ब्लैक एंड वाइट में चाहिए तो इस पर क्लिक कर दीजिए, ब्लैक एंड वाइट में हो जाएगा। यहाँ पे पाँच छः फिल्टर दिया गया, जो फिल्टर यूज करना चाहते हैं इस पर क्लिक करके देख लीजिएगा किसमें बढ़िया आ रहा है, उसके हिसाब से आप यूज कर लीजिएगा। तो इसके अलावा और भी बहुत सारा टूल दिया गया है जिससे आप बढ़िया एडिटिंग कर सकते हैं। और इसमें किसी भी पेज को आप डिलीट करना चाहते हैं तो बहुत आसानी से डिलीट का एक बटन दिया गया, इस पर क्लिक करके डिलीट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो डिलीट हो जाएगा। देखिए अब केवल और केवल दो पेज ही रह गया है। और इस दो पेज को एक पीडीएफ बनाना है तो सेव पीडीएफ का एक बटन आ रहा है, उस पर क्लिक करेंगे तो सेव हो जाएगा। उससे पहले आपको इसका रीनेम करना है, मतलब नाम देना है, तो इस पर क्लिक करके आप इसका एक नाम दे सकते हैं। जैसे कि इसका लिख देते हैं जीत आपकी। नाम देने के बाद रीनेम के बटन पे क्लिक करेंगे, जीत आपकी हो गया और सेव पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ सेव हो जाएगा। पीडीएफ सेव करने के बाद बहुत सारा ऑप्शन मिल रहे हैं, जैसे कि शेयर करने का ऑप्शन आ रहा है। तो शेयर करने के लिए सिंपली से शेयर वाले बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसका लिंक कॉपी कर सकते हैं, ईमेल पे डायरेक्टली भेज सकते हैं और फिर व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम ऐसे जगह पे भेजना है तो नीचे में ऑप्शन मिलेगा शेयर ए कॉपी, इस पर क्लिक करेंगे तो सारा ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे देखिए कितना सारा ऑप्शन आ गया, जो ऑप्शन से आपको भेजना है उस ऑप्शन को सिंपली से चूज कीजिए और सेंड कर लीजिए।
और सेव एज JPEG, इसको JPEG फॉर्मेट में सेव करना चाहते हैं उस पर क्लिक करके सेव कर सकते हैं। और जैसे ही मोर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए कितना सारा ऑप्शन आ गया। इसको कॉपी कर सकते हैं डिवाइस में, सेव कर सकते हैं डिवाइस में, गूगल ड्राइव पे यहीं से डायरेक्टली अपलोड कर सकते हैं और फिर इसमें मॉडिफाई कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं और फिर कंबाइन दूसरे पीडीएफ के साथ इसको कंबाइन कर सकते हैं। इसमें पासवर्ड लगा सकते हैं, सेट पासवर्ड वाले पे क्लिक करके रीनेम कर सकते हैं। तो रीनेम तो हम पहले ही कर दिए सेव करने से पहले ही। इसको मूव कर सकते हैं दूसरे फोल्डर में, प्रिंट कर सकते हैं यहीं से डायरेक्टली और डिलीट कर सकते हैं। तो इतना सारा फीचर आपको किसी और स्कैनर में देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपको ये स्कैनर कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो से रिगार्डिंग आपका कोई सुझाव है, सलाह है या फिर कुछ शिकायत है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको ऐसे ही वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।